Hello student, welcome to JEE lecture. Okay, तो हम लोग पढ़ रहे थे Indefinite Integration के अंदर इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स। तो इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स के अंदर हम लोगों के पास ये वाला क्वेश्चन है यहाँ पे, x square upon x sine x plus x, x sine x plus cos x. अब हमें क्या करना है, देखो यहाँ पे दो फंक्शन बनाना है, एक तो यू बनाना है और एक हम लोगों को क्या बनाना है, वी। अब यहाँ पे दो फंक्शन अलग-अलग तो हमारे पास अवेलेबल है नहीं, दो फंक्शन यहाँ पे अवेलेबल है नहीं अलग-अलग, तो हम ऐसा दो फंक्शन यहाँ पे बनाना चाहते हैं जिससे कि हम एक को फर्स्ट और इसको एक को क्या मान पाएँ, सेकंड मान पाएँ। तो देखो हम आई को थोड़ा सा चेंज करते हैं, इसमें क्या करो, कॉस एक्स से मल्टीप्लाई डिवाइड कर लो। तो इस क्वेश्चन को लिख सकते हैं हम लोग एक एक्स कॉस एक्स के साथ, एक्स कॉस एक्स इंटू ऊपर दो एक्स थे ना, तो एक और एक्स हम लोगों को लिखना है एक्स कॉस एक्स। हम लोगों को ऊपर की तरफ एक्स कॉस एक्स चाहिए, वो क्यों चाहिए, क्योंकि जो अब मैं लिख रहा हूँ x sine x plus cos x, इसका डिफ्रेंशिएशन जो ऊपर है अवेलेबल वही है। मतलब अगर तुम ल-, तुम्हें ऐसा कोई करने के लिए बोले d by d x of x sine x plus cos x करो, तो देखो इसका डिफ्रेंशिएशन हम लोग करके देखते हैं, थोड़ा ऑब्जर्व करना तो पता लगेगा कॉस एक्स से मल्टीप्लाई डिवाइड हम लोगों ने क्यों किया है। याद रखने की जरूरत नहीं है। जैसे एक्स को छोड़ा, साइन एक्स का किया तो साइन एक्स का कितना हो जाएगा कॉस एक्स प्लस, अब हम लोगों ने एक्स का कर दिया वन और साइन एक्स वहीं का वहीं रहेगा, और प्लस कॉस एक्स का क्या हो जाएगा माइनस साइन एक्स। तो देखो minus sine x plus sine x cut होके ये क्या हो गया एक्स कॉस एक्स। तो इसका मतलब नीचे अगर एफ एक्स का होल स्क्वायर है तो ऊपर एफ डैश एक्स है। तो हम लोग ये जो पूरा का पूरा फंक्शन है, ये ब्रैकेट जहाँ मैंने लगाया है, ये पूरे को हम लोग मान सकते हैं सेकंड, और एक्स अपॉन कॉस एक्स को हम लोग मान लेते हैं फर्स्ट। तो फॉर्मूला तो हम लोगों को पता ही है फर्स्ट और सेकंड, मतलब यू और वी का, तो हम लोग वो फॉर्मूला लगा देते हैं। सबसे पहले हम फर्स्ट वाले को बाहर रख देते हैं, फिर इंटीग्रेशन के अंदर हम लोग क्या करते हैं, सेकंड वाले का integration x cos x divide by x sine x plus cos x का whole square d x minus integration के अंदर d by d x of x divide by cos x, okay, and integration of second, इसका मतलब x cos x divide by x sine x plus cos x, x sine x plus cos x, और यहाँ पे क्या लिख दो डी एक्स, और यहाँ पे बाहर डी एक्स जो है बड़े वाले इंटीग्रेशन के लिए। अब देखो यहाँ पे दो टर्म है, उसको हम अलग से सॉल्व कर लें तो ज़्यादा सही रहेगा, है ना। तो इसको हम ले देते हैं इक्वेशन नंबर फर्स्ट, ये पूरा का पूरा आई है। तो एक हम लोगों को यहाँ पे सॉल्व करना है क्या, डिफ्रेंशिएशन और एक हम लोगों को सॉल्व करना है इंटीग्रेशन। तो सबसे पहले हम लोग जैसे ये हम लोगों को d by d x of x cos x find करना है तो ये कर लेते हैं। तो d by d x of x cos x मतलब डिफ्रेंशिएशन ऑफ फर्स्ट फंक्शन वो क्या होगा, तो यहाँ पे ऑब्वियसली you अपॉन we वाला फॉर्मूला लगेगा। तो v का स्क्वायर मतलब यहाँ क्या हो जाएगा कॉस स्क्वायर एक्स, v को छोड़ दो मतलब कॉस एक्स और x का कर दो तो x का तो कितना हो जाएगा वन माइनस, अब किसको छोड़ दो x का, और कॉस एक्स का करेंगे तो क्या होगा माइनस साइन एक्स। तो फाइनली हम लोगों के पास क्या आया d by d x of x upon cos x, ये आया हम लोगों के पास cos x plus x sine x, या फिर हम बोल सकते हैं x sine x plus cos x और डिवाइड में कॉस स्क्वायर एक्स। इसी के साथ इंटीग्रेशन भी हम लोग देख लेते हैं, integration of x cos x divide by x sine x plus cos x, ये हम लोगों को करना है, है ना। तो यहाँ पे हम लोगों को एक बात पता लग चुकी है कि जो डिनोमिनेटर में लिखा हुआ है उसी का ऊपर डिफरेंशिएशन है। तो हम लोग यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर सकते हैं x sine x plus cos x को। <clears throat> X sine x plus cos x को हम लोग क्या मान सकते हैं, टी मान सकते हैं। अब इसका हम लोग डिफरेंशिएशन करेंगे तो हम लोगों के पास क्या मिलेगा, x cos x d x is equal to d t मिल जाएगा। इसका मतलब हम इस पूरी टर्म को डी टी लिख सकते हैं, तो ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा d t divide by t square, और वन अपॉन टी स्क्वायर का क्या होता है minus one upon t plus c. तो हम लोगों का इसका इंटीग्रेशन हम लोगों को मिल गया माइनस वन अपॉन टी, और टी किसको माना गया है x sine x plus cos x को। अब ये जितनी भी वैल्यूज हैं इसको हम लोग इक्वेशन फर्स्ट में रख देते हैं। Put this values in equation first, first equation में ये सब वैल्यू रख देते हैं। तो सबसे पहले ऊपर की तरफ क्या था इक्वेशन नंबर फर्स्ट के अंदर i is equal to x upon cos x, फिर इंटीग्रेशन था x cos x upon x sine x plus cos x का होल स्क्वायर का, जो इंटीग्रेशन हम लोग सॉल्व कर चुके हैं, और वो कितना आया है minus one upon x sine x plus cos x, okay, minus integration के अंदर सबसे पहले एक डिफरेंशिएशन था, उस डिफरेंशिएशन का आंसर हम लोग कैलकुलेट कर चुके हैं, वो कितना आया x sine x plus cos x, x sine x plus cos x divide by cos square x, और यहीं पे एक इंटीग्रेशन था जो ये आया है, तो इसको भी हम लोग लिख सकते हैं minus one upon x sine x plus cos x. तो ये अब जाके हमारी इक्वेशन नंबर फर्स्ट पूरी कंप्लीट हुई है। अब देखो यहाँ पे एक्स साइन एक्स है प्लस कॉस एक्स है, x sine x plus cos x है, और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो इसको थोड़ा सा हम लोग कंप्लीट करते हैं। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं minus x divide by cos x तो है ही सही, और अंदर की तरफ क्या है x sine x plus cos x. अब ये माइनस अंदर जाके क्या हो जाएगा प्लस, और हम लोगों के यहाँ पे बचेगा one upon cos square x, जो हो जाएगा सेक स्क्वायर एक्स। अब तुम लोगों को लग रहा होगा कि कितना इजी है, तो I is equal to final answer हम लोगों का क्या क्या आएगा Tan x minus x upon cos x, और अंदर की तरफ क्या क्या रहेगा, x sine x plus cos x. अब देखो जब भी इस तरह का इंटीग्रेशन तुम लोगों को देखने को मिलेगा तो कहीं ना कहीं तुम्हें एक्स कॉस एक्स भी ऑप्शन में दिखेगा, तो इससे हम लोगों को थोड़ा सा हिंट मिलेगा इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की सबसे पहली स्टेप, जिसके अंदर हम लोगों ने क्या किया है, डिवाइड भी किया है एंड मल्टीप्लाई भी किया है, किससे, बाय कॉस एक्स से। तो कॉस एक्स से हम लोगों ने ऊपर मल्टीप्लाई भी किया है और क्या किया है, डिवाइड भी किया है। तो यही स्टेप फर्स्ट इसके अंदर इंपॉर्टेंट थी। इसी तरह के कुछ और क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे हम लोगों को क्या गिवन है, देखो cos two theta log cos theta plus sine theta divide by log cos theta minus sine theta. अब देखो ऑब्वियसली ये पूरा का पूरा लॉग वाला फंक्शन है, तो ये जो लॉगरिथम वाला फंक्शन है इसको हम लोग फर्स्ट फंक्शन माने तो ही ज़्यादा सही रहेगा, है ना। तो हम इसको मान लेते हैं फर्स्ट, क्योंकि अगर इसको सेकंड मान लेंगे तो फॉर्मूले के अंदर सेकंड का इंटीग्रेशन नहीं हो पाएगा, है ना। सेकंड हम कॉस टू थीटा को मान लेते हैं क्योंकि इसका इंटीग्रेशन करना बहुत आसान है, जो होगा sine two theta upon two. Okay, तो अकॉर्डिंग टू फॉर्मूला ये क्या हो जाएगा, हम लोग क्या करते हैं फर्स्ट को बाहर रखते हैं, मैं पूरा फंक्शन नहीं लिख रहा हूँ, सिर्फ फर्स्ट लिख रहा हूँ, और फिर क्या कर देते हैं हम सेकंड का इंटीग्रेशन माइनस इंटीग्रेशन के अंदर d by d x of first into integration of second d x and one more d x finally इन सभी के लिए। ओके, तो हम लोग क्या कर लेते हैं, सबसे पहले ये इंटीग्रेशन और ये डिफरेंशिएशन हमारे पास दो टर्म है, तो क्यों ना हम लोग डिफरेंशिएशन फाइंड कर लें। अब देखो यहाँ पे एक हम लोगों से गलती हो गई है, हम लोगों ने सब जगह एक्स लिख दिया, जबकि ये क्वेश्चन पूरा का पूरा किसमें है, थीटा में। तो जो पहले काम एक्स में हो रहा था वो पूरा का पूरा काम हम लोगों को किसमें करना है, थीटा में करना है, थीटा के रेस्पेक्ट में। ओके, सिर्फ वेरिएबल चेंज हुआ है, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके, तो हम लोग क्या फाइंड कर लेते हैं, d by d theta of logarithm function. तो ये हम लोग पहले से ही फाइंड करके रख लेते हैं। तो d by d theta of log cos theta plus sine theta divide by cos theta minus sine theta, ये हम लोगों को फाइंड करना है। ओके, तो देखो अब इसको हम कैसे फाइंड करेंगे, तो इसको डायरेक्टली डिफरेंशिएशन भी किया जा सकता है और इसको पहले इसमें ट्रिग्नोमेट्री भी थोड़ी सी लगाई जा सकती है। तो क्यों ना हम इसके अंदर थोड़ी सी ट्रिग्नोमेट्री अप्लाई कर लें। तो देखो हम इसको क्या कर सकते हैं, डी बाई डी थीटा, मतलब डिफरेंशिएशन करने से पहले ट्रिग्नोमेट्री अप्लाई करते हैं। अगर मैं cos theta plus sine theta upon cos theta minus sine theta में कॉस से डिवाइड कर दूँ तो ये बन जाएगा one plus tan theta upon one minus tan theta. अगर वन को टेन पाई बाई फोर लिख दोगे तो ये फॉर्मूले में कन्वर्ट हो जाएगा log pi by four plus theta, log tan Pi by four plus theta के फॉर्मूले में ये चेंज हो जाएगा। अब यहाँ पे इसका डिफ्रेंशिएशन आराम से कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो जब हम इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो हम लोगों को सबसे पहले लॉग के अकॉर्डिंग क्या करना पड़ेगा, वन अपॉन जो भी लिखा हुआ है, तो वन अपॉन क्या हो जाएगा, tan pi by four plus theta. Okay, अब हम टेन का करेंगे तो टेन का क्या होता है, sec square, sec square pi by four plus theta, ऐसा भी हम लोग आगे बढ़ सकते हैं। अब देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा, सेक मतलब दो कॉस डिवाइड में दो कॉस, और टेन के भी डिवाइड में कितने कॉस है, एक कॉस, तो एक कॉस और ऊपर से एक कॉस कट हो जाएगा, तो हम लोगों के पास जो रिमेनिंग वो रहेगा तो हम उसको क्या लिख सकते हैं, one upon sine pi by four plus theta and cos pi by four plus theta, ये हम लोगों के पास बचेगा, है ना। ये कॉस कौन सा है, सेक में से एक बचा जो, और ये वाला साइन कौन सा है, साइन अपॉन कॉस। अगर मैं टू से मल्टीप्लाई डिवाइड कर देता हूँ इस एक्सप्रेशन को, तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, two divide by sine two theta, है ना। Two sine x cos x क्या होता है, साइन टू एक्स होता है, तो हम इसको लिख सकते हैं pi by two plus two theta. अब सभी को पता है और पता होना भी चाहिए कि साइन 90 प्लस थीटा कितना होता है, तो साइन 90 प्लस थीटा होता है कॉस थीटा, तो ये हो जाएगा two divide by cos two theta, मतलब हम इसको लिख सकते हैं टू सेक टू थीटा। तो अभी हम लोगों ने सिर्फ किसको सॉल्व किया है, जो डिफ्रेंशिएशन हम लोगों को करना है उसका। सेकंड वाला जो है वो इजीली हो जाएगा क्योंकि सेकंड वाला फंक्शन कॉस टू थीटा है, तो वो सब वैल्यू हम लोग फॉर्मूले में अब दोबारा से रख देते हैं। तो अगर हम फॉर्मूले में रखेंगे तो हम उस फॉर्मूले को बोल देते हैं इक्वेशन नंबर फर्स्ट। तो इक्वेशन नंबर फर्स्ट को अब हम लोग दोबारा से लिखते हैं। तो according to equation number first, यहाँ पे हम लोगों के पास फर्स्ट वालों को वैसे के वैसे ही छोड़ना होता है। तो फर्स्ट क्या था, log cos theta plus sine theta divide by cos theta minus sine theta, ये हमारा फर्स्ट जो बाहर ऐसे कैसे रहेगा। और सेकंड था integration of cos two theta, तो integration of cos two theta कितना हो जाएगा, sine two theta upon two, ये पूरा का पूरा किसमें है, मल्टीप्लीकेशन में है, ओके, लॉग के साथ, माइनस इंटीग्रेशन के अंदर जो अभी अभी हम लोगों ने डिफरेंशिएशन फाइंड किया है वो कितना था, two upon cos two theta, और जो है कॉस टू थीटा का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, sine two theta upon two, और ये फाइनली डी थीटा। तो देखो यहाँ पे टू से टू कट रहा है और नेक्स्ट स्टेप में ये integration of tan two theta बन रहा है, तो ये क्या हो जाएगा हमारा sine two theta divide by two into log ये टर्म तो वैसे की वैसी रहेगी क्योंकि हम उसको इंटीग्रेशन कर चुके हैं। Cos theta plus sine theta divide by, oh sorry सभी जगह थीटा रहेगा, cos theta minus sine theta, okay. और माइनस क्या हो जाएगा, integration of tan two theta. अब टेन का इंटीग्रेशन क्या होता है, लॉग मॉड सेक, तो log mod sec two theta. अब टू है ना, इसकी वजह से यहाँ पे हम लोगों को किससे भी डिवाइड करना पड़ेगा, two plus c, that is the final answer of given integration. और अभी जितने भी हम लोगों ने क्वेश्चन सॉल्व किए रिसेंटली, ये सभी इंटीग्रेशन बाय पार्ट से सॉल्व हो रहे हैं। ओके, नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारे पास, x tan inverse x upon one plus x square की पावर थ्री बाई टू। किसी की भी पावर थ्री बाई टू होती है ना, तो उसको थोड़ा ब्रेक करना हम लोगों को आना चाहिए। जैसे मान लो x की पावर थ्री बाई टू है, तो x की पावर थ्री बाई टू को हम लोग लिख सकते हैं x into under root x. क्यों? क्योंकि x की पावर वन इंटू एक्स की पावर वन बाई टू, तो x की power one plus one by two कितना हो जाएगा, x की पावर थ्री बाई टू हो जाएगा ना। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं इस क्वेश्चन को हम थोड़ा सा चेंज करके ऐसा लिख सकते हैं, x into tan inverse x divide by one plus x square, ये तो है हमारा अंडर रूट में, और एक वन प्लस एक्स स्क्वायर क्या है, फ्री। अब ये वन प्लस एक्स स्क्वायर किसका डिफ्रेंशिएशन होता है, टेन इनवर्स एक्स का। तो क्यों ना टेन इनवर्स एक्स को टी मान लिया जाए, तो मान लेते हैं लेट हम लोग क्या करते हैं, टेन इनवर्स एक्स को टी मान लेते हैं क्योंकि उसका डिफ्रेंशिएशन यहाँ पे अवेलेबल है। तो ये क्या हो जाएगा, d x upon one plus x square is equal to d t. Okay, अब ये पूरी की पूरी वैल्यू हम दोबारा से रख देते हैं। तो ये तो हो गया हम लोगों का जो मैंने राउंड बनाया वो तो हो गया डी टी। ओके, और वैल्यू रखते जाते हैं। चलो अब अब x की वैल्यू क्या रखें, तो देखो ये tan inverse x is equal to t, मतलब x is equal to क्या लिखा जा सकता है, टेन टी। ये टेन टी हो गया है ना, x से हम डन हो गए। अब टेन इनवर्स एक्स को तो क्या लिख, लिखा जा सकता है, माना है उसको तो टी है, डिवाइड बाय अंडर रूट के अंदर, अंडर रूट के अंदर one plus x square, x की वैल्यू है टेन टी, तो ये क्या हो जाएगा टेन स्क्वायर टी, और बाकी पूरा किसमें कन्वर्ट हो गया, डी टी में। अब नीचे तुम्हें पता है one plus tan square t क्या हो जाएगा, सेक स्क्वायर टी, जो बाहर रह के हो जाएगा सेक टी। ओके, तो टी तो वैसा का वैसा रहेगा। अब ये इंटीग्रेशन क्या हो गया, देखो t tan t, tan t को क्या लिख सकते हैं, sine t divide by cos t divide by नीचे सेक आएगा, मतलब one upon cos t d t. अब देखो कॉस टी और कॉस टी ये तो कट हो रहा है ना, तो रिमेनिंग हमारे पास क्या रहा, टी इंटू साइन टी। अब यहाँ पे लगा लो आईलेट, आईलेट मतलब वही किसको फर्स्ट मान लो और किसको सेकंड मान लो। यहाँ पे हमारे पास दो फंक्शन अवेलेबल है, टी और साइन टी, तो टी को फर्स्ट मान लेते हैं और साइन को क्या मान लेते हैं, सेकंड। ये हो जाएगा हमारा फर्स्ट और साइन हो जाएगा सेकंड। तो फर्स्ट को बाहर ऐसे कैसे रखना है, साइन का इंटीग्रेशन करना है जो होता है minus cos t minus integration के अंदर d by d t of t, तो वो तो हो जाएगा वन, और साइन का कितना हो जाएगा minus cos t d t. अब इसको भी सॉल्व कर लो आगे, तो ये हो गया हमारा minus t cos t प्लस ये माइनस माइनस हो गया प्लस, और कॉस का क्या होता है sine, sine t plus c, ये हम लोगों का फाइनल आंसर है। बट देखो यहाँ पे हम लोगों ने माना किसको था, टेन इनवर्स एक्स को टी माना था ना, तो tan inverse x is equal to तो था टी, तो इसका मतलब एक्स इज इक्वल टू कितना हुआ टेन टी, ये हम लोग यूज कर चुके हैं। ये टेन इनवर्स एक्स की वैल्यू टी है। अब हमारे पास यहाँ पे क्या है, कॉस टी भी अवेलेबल है, तो अगर tan t is equal to one ऐसे लिखा हुआ है तो हम क्या वहाँ से साइन कॉस नहीं लिख सकते, लिख सकते ना, मतलब कि जैसे कि सपोज करो ये टी है तो ये कितना हो गया एक्स और ये कितना हो गया वन, और जो इसका हाइपोटेन्यूज है वो कितना हो गया वन प्लस एक्स स्क्वायर। तो इसकी हेल्प से हम लोग साइन टी कॉस टी निकाल सकते हैं। तो माइनस टी, टी का मतलब है tan inverse x as it is. अब कॉस टी आ गया, कॉस का मतलब क्या होता है बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज है ना, तो यहाँ पे एक्स लिखना मत भूलना, into cos t, cos t यहाँ से देखो इधर मैं लिख देता हूँ कॉस टी तो ज़्यादा सही रहेगा, कॉस टी बराबर इस राइट एंगल ट्राइंगल से बेस कितना है वन और हाइपोटेन्यूज कितना है वन प्लस एक्स स्क्वायर। अगर कोई बोले साइन टी लिख के बताओ तो साइन टी भी लिखा जा सकता है x upon under root one plus x square, यही तो वैल्यू हम लोगों को यहाँ रखनी है, है ना। तो ये टेन इनवर्स एक्स कहाँ से आया, टी का। अब कॉस टी को हम लोग क्या लिख सकते हैं, into one upon under root one plus x square plus sine t, sine t का मतलब है x upon under root one plus x square plus c, that is the final answer of given integration in the term of x. Okay, तो अगर हम लोगों ने इंटीग्रेशन को जो कि x की टर्म में दिया हुआ था उसको t में कन्वर्ट किया तो फाइनल आंसर भी हम लोगों को किसमें देना चाहिए, x में ही देना चाहिए, है ना, इस बात का ध्यान रखना है। नेक्स्ट देखो ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है। यहाँ पे हम लोगों को sine inverse under root x minus cos inverse under root x दिया हुआ है और नीचे की तरफ क्या प्लस है, तो ये तो हम लोगों को लिख देना चाहिए कि ये तो क्या होता है पाई बाई टू, डिवाइड में पाई बाई टू है, इसका मतलब क्या है टू अपॉन पाई ऊपर चला जाएगा। तो ये इंटीग्रेशन क्या है टू अपॉन पाई, इंटीग्रेशन के बाहर लिख दो इसको, क्योंकि sine inverse x plus cos inverse x बराबर क्या होता है पाई बाई टू, डिनोमिनेटर में पाई बाई टू इसलिए ऊपर आके क्या हो जाएगा टू अपॉन पाई। और अब देखो न्यूमरेटर में साइन इनवर्स एक्स भी है और कॉस इनवर्स एक्स भी है, तो क्यों ना हम लोग सिर्फ इसको किसी एक ही टर्म में फाइंड कर लें, तो साइन को चेंज कर लेते हैं हम लोग। तो sine inverse under root x को हम लिख सकते हैं pi by two minus cos inverse under root x, तो ये क्या हो जाएगा न्यूमरेटर के अंदर pi by two minus two cos inverse under root x, okay, और ये हो गया हमारा डी एक्स। अब इस क्वेश्चन के अंदर कोई ज़्यादा तकलीफ नहीं है, बहुत ही ईजी है ये। तो इस टू अपन पाई को अंदर ले जाएंगे तो ये क्या हो जाएगा integration of one d x minus four upon pi integration of cos inverse under root x d x. Clear. अब देखो वन का तो कितना हो जाता है एक्स के रेस्पेक्ट में एक्स, minus four upon pi. अब ये वाला जो टर्म है ना, इस, इसको ही हम लोगों को सॉल्व करना है और यही हमारा चैलेंज है। तो इसको क्यों ना हम I one मान लें, इसको बोल देते हैं हम इक्वेशन नंबर फर्स्ट। हम जो फाइंड करना चाहते थे वो क्या था, आई। तो आई हम लोगों का आंसर आया है x minus four upon pi, x minus four upon pi into cos inverse under root x. तो अब हम लोगों का नेक्स्ट जो स्टेप रहेगा वो पूरा का पूरा किसको सॉल्व करने के लिए रहेगा, सिर्फ I one को। तो I one है integration of cos inverse under root x. जब भी ऐसा अंडर रूट एक्स जैसा कुछ दिखे तो मैक्सिमम क्वेश्चन में हम लोग एक्स को टी स्क्वायर मानते हैं। तो यहाँ पे हम एक्स इज इक्वल टू क्या मानेंगे, टी स्क्वायर। तो d x is equal to simply क्या हो जाएगा, two t d t. Clear. अब इस I one को चेंज करो थोड़ा सा, तो I one is equal to क्या हो जाएगा, यहाँ पे लिखा हुआ है cos inverse under root x, क्या लिखा हुआ है, cos inverse under root x. तो अंडर रूट एक्स तो टी हो गया ना, तो ये सिंपली क्या हो जाएगा हम लोगों के पास, यहाँ से अगर हम लोग x is equal to t square मानेंगे तो टी, ये देखो डी एक्स को तो हम लोग क्या लिख सकते हैं, do two t d t, okay. और ये पूरा का पूरा क्या है, cos inverse under root x. तो cos inverse under root x को भी हम लोगों को चेंज करना पड़ेगा। तो अगर मैं यहाँ पे ये अंडर रूट एक्स है, तो अगर इस, इस इक्वेशन का हम अंडर रूट एक्स करेंगे तो यहाँ से हम लोगों को क्या मिलेगा, under root x is equal to t. तो यहाँ पे हम लोग इसको चेंज कर सकते हैं किसमें, कॉस में। तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं भाई, cos t, cos t two t d t. अब यहाँ पे टू भी है हमारे पास और कॉस टी है और टी भी है, तो अब इसका तो इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स हो जाएगा। इंटीग्रेशन बाय पार्ट में हम लोग कॉस को क्या मानेंगे, सेकंड, और टी को हम क्या मानेंगे, फर्स्ट, और टू साथ में रहेगा हम लोगों के पूरे टाइम। तो ये टू ऐसा का ऐसा ही है, है ना। बाहर किसको रखा गया है, टी को, ये टी को बाहर रखा गया। कॉस का इंटीग्रेशन करेंगे तो कितना हो जाएगा, sine t, okay, minus integration के अंदर टी का डिफरेंशिएशन तो वन और साइन का क्या हो जाएगा, मतलब कॉस का क्या हो जाएगा, साइन टी, और उस पूरे का क्या, इंटीग्रेशन। तो ये टू को भले ही अब अंदर ले जाओ तो ये क्या हो जाएगा, टू टी साइन टी, और साइन टी का इंटीग्रेशन हो जाएगा माइनस कॉस टी, तो माइनस माइनस प्लस होके two cos t plus c. तो ये हम लोगों का जो आंसर आया है वो किसमें आया है, I one में, ओके। अब इस को, इस क्वेश्चन को हम लोगों को किसमें चेंज कर देना है, वापस से एक्स में चेंज कर देना है। तो यहाँ से हम लोग कर सकते हैं, देखो I one is equal to हम क्या लिख सकते हैं, टू टी, टी की जगह क्या लिखना होगा, under root x, two under root x, और यहाँ पे क्या है, साइन टी, साइन टी का मतलब under sine under root x, और प्लस टू कॉस टी। अब जो टी है वो तो क्या हो जाएगा again under root x plus c. ये हम लोगों का आंसर है किसका, I one का। इस I one को इक्वेशन फर्स्ट में रखोगे तो फाइनल आंसर आ जाएगा। I think ऐसा क्वेश्चन NCERT बुक में भी है और वहाँ पे भी तुम लोगों ने इस क्वेश्चन की क्या की होगी, प्रैक्टिस की होगी, उसी की हेल्प से हम लोगों को इस क्वेश्चन को आगे लेके जाना है और सॉल्व करना है। ओके, और भी तरीके हो सकते हैं इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के, बट इंटीग्रेशन बाय पार्ट से भी हम लोग इसको कर सकते थे। अब देखो हमारे पास यहाँ पे क्या अवेलेबल है, log x upon x square. तो इस क्वेश्चन के अंदर हम लोग क्या कर देते हैं, देखो वन अपॉन एक्स यहाँ पे तो हमें मिलेगा ही मिलेगा, है ना। तो हम क्या करते हैं, log x को ही टी मान लेते हैं, log x is equal to t। अब one upon x d x बराबर डी टी करेंगे तो एक एक्स नीचे रह जाएगा, तो छोड़ो, हम लोगों को क्या करना है, इधर से ही एंटी लॉग ले लेना है। एक्स इज इक्वल टू हम क्या लिख सकते हैं, ई की पावर टी। अब अगर इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे इस इक्वेशन का तो डी एक्स बराबर क्या आएगा, ई की पावर टी डी टी। अब ये सब ट्रांसफॉर्मेशन इस गिवन क्वेश्चन के अंदर हम लोग चेंज कर देते हैं। तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, log x को तो लिख सकते हैं टी और नीचे एक्स स्क्वायर है, तो एक्स स्क्वायर का मतलब क्या हो जाएगा, ई की power two t d t, t upon e की पावर टू टी, ई की पावर टू टी लिख दिया हम लोगों ने, क्योंकि नीचे की तरफ क्या था, एक्स स्क्वायर था। अब मान लो इसको थोड़ा सा चेंज करना है हम लोगों को, ये जो x था इसका स्क्वायर करने पर हम लोगों ने क्या किया, e की पावर टू टी। और अगर नॉर्मल इस क्वेश्चन के अंदर हम log x का ही डिफ्रेंशिएशन यहाँ पे कर देते, जैसे मान लो इसी का मैंने डिफ्रेंशिएशन कर दिया होता, तो यहाँ से क्या होता, one upon x d x is equal to d t, फिर x is equal to e की पावर टी भी रख सकते थे हम लोग, ये भी पॉसिबल है, है ना। तो इस क्वेश्चन के अंदर थोड़ा सा हम लोग चेंज करते हैं। देखो एक बार इसका यहाँ पे डिफ्रेंशिएशन कर लो, ताकि क्या है एक्स की वैल्यू रखने में कोई दिक्कत होगी नहीं। तो जैसे मान लो इसका डिफ्रेंशिएशन किया तो ये कितना आएगा, one upon d x d x is equal to d t. अब यहाँ से हम क्या भी लिख सकते हैं, x is equal to e की पावर टी डी टी। अब जो इंटीग्रेशन दिया हुआ है वो क्या है, log x upon x into d x upon x. अब मैं ऐसा इसलिए लिख रहा हूँ क्योंकि d x upon d x x को हम लोग क्या लिख पाएंगे, डी टी, और बाकी की हम लोगों के पास वैल्यू है, तो log x को हम लोग लिख सकते हैं टी डिवाइड बाय एक्स, और x क्या है, e की पावर t, तो नीचे e की पावर t, इसका मतलब हम उसको ऊपर की तरफ क्या लिख सकते हैं, e की पावर माइनस टी, और यहाँ पे सिर्फ dt हो गया। तो बस e की पावर में चेंज हुआ और कुछ भी नहीं, सेम वैसा का वैसे यहाँ पे बन रहा है। अब यहाँ पे इंटीग्रेशन बाय पार्ट अप्लाई कर दो, तो इंटीग्रेशन बाय पार्ट अप्लाई करने के लिए इसको तो t को हम मान लेंगे फर्स्ट, और e की पावर माइनस टी को मान लिया जाएगा सेकंड। तो t को सबसे पहले छोड़ दिया, e की पावर माइनस टी का इंटीग्रेशन करेंगे तो क्या आएगा, e की पावर माइनस टी नेगेटिव में, माइनस टी का डिफ्रेंशिएशन कितना हो जाएगा वन, और माइनस ई की power minus t d t. Clear. तो ये क्या हो गया, माइनस टी ई की power minus t, minus minus plus हो गया, पर इंटीग्रेशन करने के बाद एक और माइनस आएगा तो फाइनली यहाँ पे माइनस बचेगा ई की पावर माइनस टी plus c. अब यहाँ पे हम लोगों को कुछ भी नहीं करना, बस वैल्यू रखनी है वापस से। तो माइनस टी, टी का मतलब क्या है, लॉग एक्स, और ई की पावर माइनस टी का क्या मतलब है, वन अपॉन ई की पावर टी, और ई की पावर टी बराबर ई की पावर टी। देखो ये थोड़ा सा रॉन्ग लिखने में आ गया यहाँ पे, सिर्फ इतना ही आएगा। तो यहाँ पे ई की पावर टी जो है वो डिवाइड में है, तो हम उसको क्या लिख सकते हैं, एक्स लिख सकते हैं, log x upon x minus e की पावर माइनस टी, ई, ई की पावर माइनस टी जो है अगेन ई की पावर माइनस टी, तो ये कितना हो गया one upon x plus c. That is the answer of this question. Okay, अब हम लोग स्पेशल टाइप के इंटीग्रेशन पढ़ेंगे नेक्स्ट सेशन।